प्रकृति प्रेमी पर्यतकों के लिए शीर्श दस रमणिय ग्रीश्मकालीन गंतव्य दुनिया भर में फैले ये दस स्थान एक आदर्श ग्रीश्मकालीन अवकाश का सार प्रस्तुत करते हैं चाहे कोई यूरोपिय आकर्शन की सुन्दरता उश्नकटि बंधिय स्वर्ग का आकर्शन या प्राकृतिक आश्चरियों की महिमा चाहता हो ये स्थान सभी प्राथमिकताओं को पूरा करते हैं गर्मियों का सूरज दुनिया के इन कोनों पर अपना जादू भिखेडता है और यात्रियों को प्रकृति की मौसमी कृति की चमक के बीच आराम करने अन्वेशन करने और पुरानी यादें बनाने के लिए आमंत्रित करता है अपने उबर खाबर समुद्र तट नीले पानी और चट्टानों में बसे आकर्शक गामों के साथ अमालफी तट इतालवी तटिय रोमांस का प्रतीक है परियतक स्वादिष्ट समुद्री भोजन का स्वाद चख सकते हैं और साथ ही उन द्रिश्यों की प्रशंसा भी कर सकते हैं जिन्होंने पूरे इतिहास में कवियों और कलाकारों को प्रेरित किया अपनी सफेदी वाली इमारतों और आश्चर्य जनक सूर्यास्तों के लिए प्रसिद्ध सेंटॉरिनी की उबडखाबड सुन्दरता और क्रिस्टल साफ पानी इसे गर्मियों में एक बेहतरीन छुट्टी बनाता है गहरे नीले समुद्र और प्रतिष्थित वास्तुकला के बीच का अंतर एक अविस्मरणिय द्रिश्य बनाता है नमबर त्री बाली इंडोनेशिया यह इंडोनेशियाई रत्न हरे भरे चावल की छटों ज्वाला मुखिय परिद्रिश्य और प्राचीन समुद्र तटों के साथ एक उष्ण कटि बंधिय स्वर्ग प्रदान करता है प्राचीन मंदिरों की आध्यात्मिक शान्ति से लेकर उबुद्र की जीवन्त नाइट लाइफ तक बाली विविद प्रकार के अनुभव प्रदान करता है नमबर फोर स्विस आल्प्स स्विट्जर्लेंड गर्मी से राहत चाहने वालों के लिए स्विस आल्प्स ठंडक का नखलिस्तान प्रदान करता है अल्पाइन गाव, हरे भरे घास के मैदान और विस्मयकारी चोटियां, लंबी पैदल यात्रा, परवता रोहन या बस कुरकुरी पहाड़ी हवा का आनंद लेने के लिए एकदम सही है नमबर फाइव, बैंफ नेशनल पार्क, कनाड़ा कनाड़ा का सबसे पुराना राश्ट्रिय उद्ध्यान, फिरोजा जीलों, विशाल ग्लेशियरों और हरे भरे जंगलों से भरपूर है बानफ का सुरम्य शहर, बाहरी रोमांच की दुनिया का प्रवेश द्वार प्रदान करता है जहां आगन्तुक लंबी पैदल यात्रा कर सकते हैं, डोंगी चला सकते हैं, या आश्चर्य जनक परिद्रिश्यों से घिरे गर्म जर्नों का आनन्द ले सकते हैं गर्मियों में क्योटो के बगीचे जीवन्त रंगों से जगमगा उठते हैं जुलाई में ग्योन मात्सुरी उत्सव अपने पारम पर एक जुलूसों और जीवन्त माहौल के साथ आगन्तुकों को जापान की सम्रिध सांस्कृतिक विरासत की ओर आकर्शित करता है नमबर सेवन केप टाउन दक्षिन अफ्रीका पहाडों और समुद्र के बीच बसे केप टाउन की सुन्दरता अद्वितिय है यहां गर्मियों का मौसम गर्म ताप मान लाता है जो प्रतिष्थित टेबल माउंटेन से लेकर आश्चर्य जनक केप प्रायद्वीब तक विविध परिद्रिश्यों की खोज के लिए आदर्श है गोता खोरी के शौकिनों और समुद्री प्रेमियों को ग्रेट बैरियर रीफ में अपना स्वर्ग मिलेगा दुनिया की सबसे बड़ी मुंगा चट्टान प्रणाली समुद्री जीवन के बहुरूप दर्शक के साथ आगंतुकों को पानी के नीचे के आश्चर्यों का पता लगाने के लिए आकरशित करती है अकसर गार्डन आइल के रूप में जाना जाता है कावी प्रशान्त महासागर में एक हरा भरा नखलिस्तान है इसकी उबर खाबर तट्रेखा, नाटकिये चट्टाने और उश्नकटि बंधिये वर्शावन इसे पैदल यात्रियों, समुद्र तट पर जाने वालों और प्रकृती प्रेमियों के लिए स्वर्ग बनाते हैं जहां तक नजर जाती है, वहां तक फैले लैवेंडर के खेत, आकर्शक गाव और जीवन की आरामदायक गती गर्मियों में प्रोवेंस को परिभाशित करती है इस क्षेतर की शाश्वत सुन्दर्ता ने पीडियों से कलाकारों और यात्रियों को प्रेरित किया है झालव और जीवन की एक